Hello friend, chatpati rasoi with Kavita में एक बार फिर से आपका स्वागत है। आज जो रेसिपी मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ वो है फ्रेंच फ्राइज़। ये बहुत ही डिफरेंट है क्योंकि ना तो इनको उबालना पड़ता है ना सुखाना पड़ता है और 10 मिनट में क्रिस्पी क्रंची स्नैक्स हमारा रेडी हो जाता है। बहुत ही टेस्टी लगता है ये क्योंकि ये हम घर पे बनाते हैं और ये इसमें आपकी मेहनत और आपका प्यार दोनों ही शामिल होते हैं।
तो चलिए शुरू करते हैं हम बनाना।
तो फ्रेंच फ्राइज़ बनाने के लिए मैंने यहाँ पर छः मीडियम साइज़ के आलू लिए हैं। आलू आपको ज़रूरी नहीं है कि कोई पर्टिकुलर ही आलू लेने हैं आपको, बस इतना ध्यान रखना है कि जो उसका ऊपर का सरफेस है ना वो सॉफ्ट नहीं होना चाहिए, थोड़ा सा हार्ड होना चाहिए। तो आलू आप कोई भी ले लीजिए और हम उसी से ही फ्रेंच फ्राइज़ बनाएंगे। तो हम सबसे पहले आलू को इस तरह से पील कर लेंगे। मैंने यहाँ पे इनको अच्छे से वॉश कर लिया था और मैंने यहाँ एक पानी का बाउल भर के रख दिया है ताकि हमारे जो आलू हैं वो काले ना पड़ें। तो एक एक करके हम उनको इस तरह से छीलते रहेंगे और पानी में डालते रहेंगे। तो सारे आलू हमारे छिल चुके हैं। अब बारी है इनको स्लाइस करने की। तो स्लाइस करने के लिए हम क्या करेंगे, यहाँ पे एक चॉपर बोर्ड लेंगे और यहाँ पे हम, अगर आपके पास फ्रेंच फ्राइज़ कटर नहीं है तो उनको हम नाइफ़ से ही इस तरह से काट लेंगे। तो हम एक एक करके इस तरह से सारे आलू को हम काट लेंगे। ये देखिए, इनको इस तरह से हम इनकी स्लाइस करेंगे। तो अब जो हम इनकी स्लाइस करेंगे ना वो हम बिल्कुल मीडियम साइज़ की करेंगे, ना ज़्यादा मोटी ना ज़्यादा पतली। ज़्यादा पतली करने से वो सॉफ्ट होके टूट जाते हैं और मोटी रखने से वो कच्चे रह जाते हैं। तो बिल्कुल हम इनकी मीडियम साइज़ की करेंगे। आप जो भी इनकी स्लाइस करें वो बिल्कुल एक ही साइज़ की करें। ये देखिए, इस तरह से हम एक एक सारे आलूओं के हम इस तरह से कटिंग कर लेंगे और कटिंग करने के साथ साथ हम इनको पानी में भी डालते रहेंगे। तो ये देखिए, मैंने यहाँ पे बिल्कुल इस तरह से इनकी कटिंग कर ली है, देख रहे हैं आप। बस इसी तरह से हमको एक एक करके सारे आलू की कटिंग कर लेनी है। तो बस दूसरा भी हम लेंगे और इस तरह से हम इनकी स्लाइस करते हुए कटिंग कर लेंगे। तो यहाँ पे हमारी सारी इनकी Potato की कटिंग हो चुकी है। अब हम ये सारे पानी में डाल लेंगे। तो बस अब हम क्या करेंगे, इन आलू को हम अच्छे से दो से तीन बार अच्छे से वॉश कर लेंगे। जो इसका स्टार्च है वो हमें निकालना है। तो बस यहाँ पे अच्छे से इस तरह से करते हुए अब मैंने इनको साफ़ पानी में डाल लिया और अब हमको ना एक स्टेनर में आलू को निकाल लेंगे। ये देखिए इस तरीके से। तो मैंने यहाँ स्टेनर में इसको इस तरह से सारे आलू डाल लिए हैं और ये जो एक्स्ट्रा पानी है वो हम हटा लेंगे। तो बस अब बारी है इसका एक्स्ट्रा जो हमारा पानी है ना इसमें वो भी निकालेंगे। तो यहाँ पे मैंने एक कॉटन का कपड़ा लिया है, जो भी आपके पास सूती कपड़ा वगैरह हो उसमें हम इस तरह से इसको थोड़ा सा इस तरह से प्रेस करते हुए इसका एक्स्ट्रा पानी निकाल लेंगे हम। तो जब तक हम इसकी कोटिंग तैयार करेंगे तब तक हम वो आलू जो है उसी कपड़े में रहने देंगे। तो कोटिंग के लिए हम सबसे पहले क्या करेंगे, यहाँ पे मैंने दो चम्मच मैदा लिया है और दो चम्मच ही मैं इसमें चावल का आटा मिक्स कर रही हूँ। तो ये जो चम्मच का है वो मैंने बड़ी चम्मच ली है। तो दो बड़ा चम्मच मैंने मैदा लिया है, दो बड़े चम्मच चावल का आटा लिया है और दो चम्मच ही मैं इसमें कॉर्नफ्लोर डाल रही हूँ। तो अगर आपके पास कॉर्नफ्लोर, मैदा वगैरह कुछ ना हो तो आप कोई भी एक चीज़ डाल लीजिए, या तो मैदा है तो मैदा। और अब इसमें एक चम्मच हम नमक डालेंगे और एक चम्मच में मैं इसमें Chilli flakes डाल रही हूँ। अगर आपके पास Chilli flakes नहीं है तो आप इसमें कुटी मिर्च भी डाल सकते हैं। और आधा चम्मच इसमें हम काली मिर्च पाउडर डालेंगे, जिससे हमारी जो फ्रेंच फ्राइज़ की कोटिंग है बहुत ही टेस्टी हो। तो अब हम सबसे पहले यहाँ पे Oil गरम करेंगे, उसके लिए हम गैस पे पैन रखेंगे और उसमें Oil चढ़ा लेंगे। Oil को हमें बिल्कुल तेज़ हाई फ्लेम पे गर्म कर लेना है। तो जब तक हमारा Oil गर्म हो रहा है तब तक हम इसकी कोटिंग को अच्छे से रेडी कर लेंगे। तो यहाँ पे ये देखिए इसको अच्छे से हम मिक्स करेंगे। तो यहाँ पे मुझको जो Oil है वो थोड़ा सा कम लग रहा है, तो इसमें मैं थोड़ा सा Oil और ऐड कर रही हूँ ताकि हमारे जो Potato है वो अच्छे से इसमें फ्राई हो सके। तो बस इसमें थोड़ा सा मैं इसमें Oil और ऐड कर रही हूँ। जो हमारे Potato हैं वो बहुत ज़्यादा क्वांटिटी में है और ये अच्छे से इसमें डिप होने चाहिए। तो बस इसको हम अच्छे से हाई फ्लेम पे गर्म करेंगे। तो Oil हमारा अच्छे से हो चुका है। तो फाइनली अब मैं इसमें कोटिंग में अपने ये जो Potato हमने रखे थे ना, ये हम इसमें ऐड कर लेंगे। तो बस इसमें हम थोड़े थोड़े इस तरह से ऐड करते हैं इनको अच्छे से हम इसको Potato में कोट कर लेंगे और अच्छे से इसको इस तरह से हम करेंगे मिक्स ताकि ये सारे आलू में अच्छे से ये लग जाए। इससे जो हमारे fry fingers है ना बहुत ही टेस्टी बनते हैं और आप देख रहे हैं इसे हमें उबालने वगैरह की भी बिल्कुल ज़रूरत नहीं पड़ी। तो बस एक एक करके हम इस तरह से इनमें छोड़ देंगे और गैस की फ्लेम जो है वो बिल्कुल हाई है। आप चाहें तो इनको इंस्टेंट बना के खा सकते हैं और आप चाहें तो इनको अगर आप गेस्ट को सर्व करना चाहते हैं तो आपके को हाफ़ फ्राई करके फ्रिज में रख दीजिए और फिर जब आपके गेस्ट आएँ तो फ्रिज में से निकाल के इनको एक बार फिर से आप फ्राई करके गर्मा गर्म क्रिस्पी अपने fry fingers उनको दे सकते हैं। बहुत ही टेस्टी लगते हैं और बहुत ही जल्दी बन के तैयार हो जाते हैं। तो आप देख रहे हैं यहाँ पे कितना बढ़िया हमारे ये बिल्कुल जल्दी से कितना बढ़िया सॉफ्ट हुए हैं ये। तो बस इस तरह से इनको हम पलटते रहेंगे और इनको हाफ़ फ्राई करके हम अलग निकालेंगे। हाफ़ फ्राई से हमारे जो ये fry fingers है वो बहुत ही क्रिस्पी और बहुत ही बढ़िया बनके तैयार होते हैं। तो मैंने यहाँ पर एक बाउल लिया है और एक इस पर मैंने स्ट्रेनर रख दिया है। तो अगर आप डायरेक्ट इसको प्लेट में निकालेंगे ना तो ये सॉफ्ट हो जाते हैं, जिससे ये फिर इनमें क्रंचीनेस नहीं आती है। तो अब हम क्या करेंगे, इसको स्ट्रेनर में इस तरह से हम निकाल लेंगे बाहर। ये देखिए इस तरीके से। और इसमें फ़ायदा ये भी होगा कि जो आपका एक्स्ट्रा Oil है वो भी है इसमें नीचे निकल जाएगा। तो इसी तरह से हम बाकी के जो हमारे बच्चे हैं ना उनको भी हम हाफ़ फ्राई कर लेंगे। तो अगर आपके बच्चे स्कूल गए हैं, ट्यूशन गए हैं, तो आप पहले से ही प्रिपरेशन करके रख लीजिए और जब वो आएँ तो बस फ्रिज में से निकालें और गर्मा गर्म उनको सरप्राइज़ दीजिए बना के।
बच्चे तो बहुत ही ज़्यादा खुश हो जाते हैं और ये देख रहे हैं आप खाने में भी बहुत बढ़िया लगते हैं। और अब उबालना उबालने की भी हमारी झंझट बिल्कुल ख़त्म हो चुकी है। तो बस इस तरह से हम एक एक करके अपने सारे ये fry fingers को रेडी कर लेंगे। बहुत ही बढ़िया बन के ये तैयार होते हैं और घर में बनी हुई जो चीज़ें होती हैं ना, उनमें मेहनत भी लगती है और ढेर सारा प्यार तो होता ही है। तो जब हम घर में इतनी बढ़िया चीज़ बना सकते हैं तो मार्केट में हम क्यों डिपेंड रहें। तो बस इस तरह से हम एक एक करके अपने ये सारे जो हैं fry fingers रेडी कर लेंगे। तो देख रहे हैं आप, बिल्कुल भी टाइम नहीं लगा। तो बस फटाफट से हम इनको भी अच्छे से हाफ फ्राई करके इस तरह से स्टेन कर लेंगे। ये देखिए, तो ये हमारे सारे अच्छे से निकल चुके हैं। इनको थोड़ा सा नॉर्मल हो जाने पर आप इसको फ्रिज में रख सकते हैं, एयर टाइट कंटेनर में रखिए। और ये देखिए एक्स्ट्रा Oil भी कैसे निकल गया बाहर। और कोई भी आपके पास एयर टाइट कंटेनर हो या जिप बैग हो तो उसमें ये रखिए, स्टोर कीजिए। और देखिए मैंने फ्रिज में आधा घंटा रखा था और आधे घंटे के बाद मैंने इसको फ्रिज में से निकाला है और अब मैं इसको बिल्कुल हाई फ्लेम पे दोबारा से इसको फ्राई करूँगी। उसके बाद जो इसमें क्रंचीनेस आएगी ना, बस क्या कहिए, बहुत ही बढ़िया बन के ये तैयार होते हैं, मज़ा आ जाता है। आप कभी भी इसको मॉर्निंग में या शाम की चाय के साथ बना के खाइए, बहुत ही टेस्टी लगते हैं। और ये तो ऐसी हमारे स्नैक्स है कि बच्चे से बड़ों तक को सबको बहुत ही पसंद होता है। तो बस देखिए कितना बढ़िया लग रहा है ये, देखते ही मुंह में पानी आ जाता है। आप इसको किसी भी चाय के साथ, सॉस के साथ, ग्रीन चटनी के साथ कैसे भी सर्व कीजिए, बस मज़ा आ जाता है। बहुत ही जल्दी बन के हमारे ये स्नैक्स तैयार होता है। देख रहे हैं आप कितना बढ़िया लग रहा है। जब हम घर में इतनी बढ़िया चीज़ रेडी कर रहे हैं तो हम बाहर के फ्रेंच फ्राइज़ की क्यों वेट करें। तो बस इस तरह से हम निकालेंगे। बच्चों की पार्टी हो या फिर किटी पार्टी हो, कोई भी ओकेज़न हो, इसमें आप ये ऐड कीजिए, बस ओकेज़न का तो मज़ा ही आ जाने वाला है। तो बस अब हम इस तरह से बाकी के भी जो हैं हमारे वो भी हम तैयार कर लेंगे। तो ये देखिए कितने क्रिस्पी और बहुत ही बढ़िया इनकी आवाज़ आ रही है, बिल्कुल क्रंची। अंदर से ये जितने सॉफ्ट हैं बाहर से ये उतने ही क्रंची हैं। देखिए अंदर से बिल्कुल भी कच्चा नहीं है, बहुत ही बढ़िया इनका टेस्ट आया है। तो आप क्या सोच रहे हैं, आप भी फटाफट से इनको बनाइए और मुझको कमेंट करके बताइए कि इस तरह से बनाए गए आपके ये फ्रेंच फ्राइज़ आपको टेस्ट में कैसे लगे। तो रेडी है हमारे फ्रेंच फ्राइज़। तो फ्रेंड्स मैं आपको दिखाती हूँ, ये देखिए अंदर से हमारे बहुत ही बढ़िया बने हैं, सॉफ्ट बिल्कुल, बाहर से क्रंची। तो अगर आपको आज की मेरी रेसिपी पसंद आई तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और अगर आपने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ। बाय।